अलो दोस्तों मैं हूँ प्रवीर और आप देख रहे हैं Tech & Technics आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Frequency Response के बारे में Frequency क्या होता है ये हमारे Equipments में किस तरह से काम में आता है जैसे कि crossover में, Equipalizer में इसके बारे में आज हम एक आसान भासा में जानने वाले हैं तो चलिए सुड़ू करते हैं सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और बेल आइकन को दबाईए ताके आपको मिल सके हमारी नोटिफकेशन सबसे पहले और वीडियो को लाइक करना मत बुलिए दोस्तो आज मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि हमारे जो पुराने साउंड मैंस होते हैं उनको तो आइडिया होता है फ्रिक्वेंसी इसके बारे में लेकिन जो नए लोग होते हैं जो इस फिल्ड में फिलाल उत्रे हुए हैं तो उनको काफी मुसीवत का सामना करना पड़ता है फ्रिक्वेंसी को समझने में तो आज ये वीडियो देखने के बाद और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका एक टेस्टिंग भी करने बाला हूँ तो आपके जो फ्रिक्वेंसी को लेके डाउट है वो मेरे ख्याल से काफी हद तक क्लियर हो जाएंगे एक्वेंसी वो होता है जो हमारा कान रेस्पॉंस कर सकता है जो चीज हमारे कानों को सुनाई देती है वो होता है फ्रिक्वेंसी हमारे जो इनसानी कान है वो 20 हच से लेके 20 किलो हच तक सुन सकते हैं और इस frequency में आपका low frequency होता है, mid frequency होता है और high frequency भी होता है इंसान के कान में भी same उसी तरह से तीन तरह के पर्दे होते हैं जो के low frequency के लिए एक अलग पर्दा होता है और mid frequency के लिए एक अलग पर्दा और high frequency के लिए एक अलग पर्दा जिस इंसान का कोई भी एक परदा ड्यामेज हो जाता है तो वो वाला frequency वो सही से सुनने ही पाता है तो उसके लिए उसको हमें उच्छा बोलना पड़ता है अब हम बात कर लेते हैं frequency में ये जो हर्ज है वो क्या है जैसे कि हम दूरियों को मापते हैं km या फिर miles में सेम उसी तरह से frequency को हर्ज में मापा जाता है और अब किलो हर्ज क्या है 1000 हर्ज जो है वो मिलके एक किलो हर्ज बनता है अब हम जान लेते हैं frequency का range क्या होता है frequency का range आपने तो जान लिया जो इंसान के कानों को सुनाई देता है वो है 20 हर्ज से लेके 20 किलो हर्ज तक उसमें आपका जो low frequency होता है वो 20 हर्ज से लेके 200 हर्ज तक होता है और आपका जो mid frequency होता है वो 200 Hz से लेके 5 kHz तक होता है और आपका जो high frequency होता है 5 kHz से लेके 20 kHz तक होता है अब हम इसको crossover में कैसे use करें इसको crossover में use करने से अगर हम two way में use करना चाहते हैं तो हमें अपने low speaker के लिए अलग से frequency निकालना होगा और mid high के लिए अलग से frequency निकालना होता है जैसे कि हम अगर DJ के लिए use करते हैं तो हमें 120 Hz परफेक्ट रहता है और उससे उपर का जो frequency है उसको हम टॉप में से output कराते हैं अब हमें जानना है कि हमें frequency को क्यों divide करना है क्योंकि हमारा जो equipments बने हैं वो अलग-अलग frequency को response करने के लिए जैसे कि हमारा जो subwoofers होते हैं उसको हम use करते हैं low frequency output कराने के लिए तो हमें कोई भी जरूरत नहीं उसमें mid डालने की तो हम उसको सिर्फ low तक ही सिमित रखेंगे सेम अधर चीजों में भी आता है जैसे कि आपका टॉप है उसके पीछे आपका लिखा रहता है कि यह कितना frequency से लेके कितना frequency तक सबसे बेस्ट response करेगा तो आपको उस हिसाब से उसको response कराना सही रहता है और liner इसके लिए भी अगर liner आप high mid liner ले रहे हैं तो आप उसको high mid का ही frequency देना उसके लिए सबसे बेस्ट होगा उसको low frequency देने की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि वो low frequency आउटपुट करा ही नहीं पाएगा तो हम क्यों उसको low frequency दें इसलिए frequency को divide करने में काम में आता है अगर आप live setup के लिए cross over के use करते हैं तो वहाँ पे आपको frequency का knob जो है थोड़ा सा खोल के रखना होता है क्योंकि live setup में जो kick drums होते हैं या फिर दूसरे जिसमें से आपका low mid frequency थोड़ा सा output होता है अगर आप frequency के knob को अगर दबा के रखेंगे जैसे कि DJ के लिए आप रखते हैं तो उस time में आपका जो low mid का जो frequency है वो थोड़ा सा missing हो जाएगा तो इसलिए आप live setup के लिए 160 तक भी use कर सकते हैं अपना subwoofer speakers को अब हम जानने वाले हैं के equalizer में frequency का काम क्या होता है जैसे crossover में ये divider है जैसे frequencies को divide करता है अलग-अलग way में चाहे वो two way हो गया, three way हो गया या फिर four way हो गया लेकिन equalizer में उसका काम ये होता है वो particular एक frequency को boost या फिर cut कर सकता है अगर कोई भी frequency आपको unwanted लगता है लगता है थोड़ा ज्यादा है या फिर थोड़ा कम है तो आप उसको boost या फिर cut कर सकते हैं आप लोगों में से काफी दोस्त हमें पूछते हैं कि क्या हम crossover की जगा equalizer को use कर सकते हैं crossover की तरह उनके लिए मेरा जवाब य जो equalizer का काम होता है वो frequency को boost करता है या फिर cut कर सकता है कोई भी particular एक frequencies को तो आप crossover की जगा equalizer को use मत कीजिए क्योंकि अगर आप equalizer के through low frequencies को ज्यादा और high mid frequency को कम करना चाते हैं आप सोच रहे होंगे कि इसको में base के लिए use करूँगा लेकिन आपका सारे के सारे जो high mid frequencies है व जो fader होते हैं उसको थोड़ा उठाने से आपको ऐसा लगे कि आपका सबूफर सही से response कर रहा है लेकिन वो सही से response नहीं कर रहा होगा वो थोड़ा सा boost हो गया होगा इसी वज़े से आपको लग रहा होगा कि crossover की तरह यह response कर रहा है और next problem आपको क्या आएगा आपका जो base ह और आपका जो top है दोनों कभी match नहीं होंगे क्योंकि आप top को fully response करा रहे होंगे directly mixer से और base को इसके through response करा रहे होंगे तो काफी सारा mismatch शुरू हो सकता है जिससे आपको एक अच्छी को लेडी का sound नहीं मिलेगा और अगर आप crossover की use करते हैं तो वहाँ पे dividers होते हैं अलग- का speaker है और आपका जो mid-high का speaker है वो perfectly match हो पाते हैं और एक आपको अच्छा sound quality मिल पाता है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही next वीडियो में मैं इसी चीज़ को testing करके आपके लिए लेके आने वाला हूं जैसे कि crossover के साथ, equalizer के साथ और हम crossover और equalizer को और भी detail में जा चेल दी चाहिए तो आप इस video को लाइक कीजी और share कीजीए ताके मैं फ्रेपर होके जल से जल वह बेडियो ला सकूँ तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ ये वाला वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए और इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल सब्सक्राइब करतीजिए और notification bell भी on कर दीजे ताके आपको मिल सके हमारे notification सबसे बहल है तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए बबाई, see you soon